हेलो फ्रेंज, फूटलव चैनल में आपका स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं बचे होए चावल की टिकी जो बहुत ही इजी है बनाने में इसे बनाने के लिए हमें एक कप राईस चाहिए उबले होए राईस इसे एक बाउल में निकाले और इस तरह से हाथ से अलग-अलग कर ले फिर इसमें तीन चोटे आलो ऐसे हाथ से मेश करके डाल दे आप चाहिए तो आलो को कद्दू कस भी कर सकते हैं अब चावल और आलो को अच्छे से मिक्स कर ले अब इसमें हम एक मेडियम साइज की कटी वी प्याज डालेंगे दो हरी मिर्ची या एक हरी मिर्ची आपको जितनी पसंद हो जितना तीखा पसंद हो और इसमें हम तीन छोटे चममच कॉन्फलो डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया डालेंगे आदा चम्मच चाट मिसाला डालेंगे थोड़ी सी हल्दी सिर्फ कलर के लिए नमक स्वादनुसार एक चम्मच हमने जिंजर गालिक चिली पेस्ट लिया है अब इस सब को हम अच्छी से बना लेंगे मिक्स कर लेंगे एक दो जैसा बना लेंगे देखिए हम अच्छी तरह से इसको मिक्स कर रहे हैं एक दो जैसा बन गया है अब हम अपने हाथों में थोड़ा सा ओईल लेंगे इस तरह से अपने हतेलियों को पर ओईल लगा लेंगे और mixture का थोड़ा सा पार्ट लेके गोल-गोल टिक्किया बनाएंगे इस तरह से गोल-गोल बना लें और बीच में से प्रेस करते हैं इस तरह से आप एक लेमन साइज बॉल एक छोटा सा मुठी के अकार जिसे हम आलू का पराटा बढ़ते हैं उतना mixture लीजिए और इसकी इस तरह से गोल-गोल टिक्किया बना ले जाएंगे हमने सभी mixture का ये गोल होने के लिए ये तवा गरम हो चुका है अब इस पे हमने तेल लगाया है थोड़ा सा सीजन किया है हमने ये कास टाइरन पैंकिवर्स किया आप कोई भी तवा यूज कर सकते हैं नॉन स्टिक यूज करेंगे तो उसमें और भी कम ओल लगेगा अब इस तरह से आप सारी टिक यूज को थोड़ा सा प्रेस किया है ताकि वो थोड़ी सी और पतली हो जाए और अच्छे से सिख पाए ते देखिए कम से कम पांच मिनिट तक आप इस एक तरफ से से के थोड़ा से ओपर से ओईल डाले आज मीडियम रखें तेज ना रखें और चाहे तो आप इसे हलकी ग आप इसारी टिकिया पालटते होएं देखिए एक तरफ से ही सिख भी गई है अब इने दूसरी तरफ से भी से इक लें इसी तरह तो यह देखिए हमारी टिकियां बिलकुल तयार हैं बन चुकी हैं यह बहुत ही खाने में स्वादिश्ट हैं सबसे अच्छी बात यह कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर बताएए और इसी तरह की इजी और अच्छी रेसिपीज देखने के लिए आप हमारे चानल को ज़रू सब्सक्राइब करें तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग